हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. तो आज के प्रीमिक्स में हम पांच इकोनॉमी के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और ये जो क्वेश्चंस हैं रिसेंटली कंडक्टेड MOCK TEST में से निकाले गए हैं। थर्ड दिसंबर को Sleepy Classes ने MOCK TEST कंडक्ट किया था, बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने इस MOCK TEST को अटेम्प्ट किया है, अच्छा स्कोर भी यहाँ पर पाया है। तो ये पांच क्वेश्चंस उसी टेस्ट में से निकाले गए हैं। चलिए, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो कि रेगुलरली प्रीमिक्स फॉलो करते हैं कि आपके इस प्रीमिक्स के इनिशिएटिव को और बेहतर और फ्रूटफुल बनाने के लिए एक छोटा सा एड ऑन किया गया है। एड ऑन क्या है? स्क्रीनशॉट देख रहे हैं हमारी वेबसाइट का, उसमें हाईलाइटेड है डेली प्रीलिम्स प्रैक्टिस टेस्ट, ठीक है, प्रीमिक्स यहां पर लिखा गया है, ऊपर फ्री भी लिखा है कि भाई कोई पैसा यहां पर आपसे नहीं लिया जा रहा। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको ये रीडायरेक्ट कर देगा एक कोर्स के पेज पर जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आप एनरोल कर सकते हैं। अब इसमें एनरोल करके आपको फायदा क्या मिलेगा कि भैया दिन में बारह बजे आप वो सेम क्वेश्चंस जो कि उसी दिन शाम को या रात को वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशंस आपको वहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं, वो सेम क्वेश्चंस, वो सेम पांच क्वेश्चंस आप दिन में बारह बजे अटेम्प्ट कर सकते हैं। कि डेली बेसिस पर आपके लिए एक प्रैक्टिस यहां पर शुरू कर दी गई है कि दिन में टेस्ट दीजिए और रात को वीडियो सॉल्यूशंस यहां पर देख लीजिए। तो डेफिनेटली इस इनिशिएटिव का हिस्सा बनिए। बारह बजे टेस्ट जा रहा है, हार्डली पांच से छह मिनट आपको पांच क्वेश्चन सॉल्व करने में लगेंगे, ठीक है। अपना स्कोर वहां पर देखिए और रात को वीडियो सॉल्यूशंस में देखिए कि किस तरीके से आप उस इनिशिएटिव को या किस तरीके से आप उन क्वेश्चंस को और बेहतर तरीके से आंसर कर सकते थे। एंड डेफिनेटली कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन तो यहां पर आपका होगा ही। तो ये था भैया MOCK TEST जो कि थर्ड दिसंबर को कंडक्ट किया गया। इस प्रकार का स्कोर यहां पर देखा गया। तो टॉप थ्री को यहां पर भैया फ्री एक्सेस दिया गया है प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज का। टॉप टेन को ट्वेंटी फाइव परसेंट का कूपन यहां पर ऑफर किया गया है प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज के ऊपर, एंड सरप्राइज गिफ्ट सभी पार्टिसिपेंट्स को यहां पर दिया गया है। तो कोई भी क्वेरी है इस MOCK TEST से रिलेटेड तो टोल फ्री नंबर आपके सामने है, डेफिनेटली आप कॉल कीजिए, अपनी क्वेरीज को रिजॉल्व करवाइए। एंड ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर याद रख लीजिए इस डेट को, एक और MOCK TEST यहां पर कंडक्ट किया जाएगा, ठीक है। तो जैसे जीएस और सीसैट का किया गया था वैसे ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को भी एक और MOCK TEST यहां पर Sleepy Classes आपके लिए लेके आएगा। चलिए तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ग्रीनियम टर्म के बारे में पूछा गया है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्टली इसे डिफाइन कर रही है। फर्स्ट स्टेटमेंट कह रही है कि सिग्निफाई करता है द प्रीमियम जो कि investors are willing to pay to hold a green bond rather than a conventional bond. Second में कह रहे हैं development and use of products and services जो कि प्रमोट कर रही है environmental protection, energy security. Third में कह रहे हैं कि भैया एक टर्म यहां पर रखी गई है which generally for expressing economic growth after adjusting environmental damage. Fourth में कह रहे हैं कि एक अकाउंटिंग सिस्टम है जो कि कैलकुलेट करता है size of a business carbon footprint. तो भैया टॉपिक के नाम से आपको क्लियर हो जाएगा कि ए ऑप्शन हमारी यहां पर करेक्ट ऑप्शन है कि एक प्रीमियम को यह सिग्निफाई कर रहा है जो कि इन्वेस्टर्स विलिंग है पे करने के लिए ताकि वो ग्रीन बॉन्ड होल्ड करें rather than a conventional bond. इससे क्या मतलब क्लियर हुआ कि यहां कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स जो हैं जो कि इस प्रकार के ग्रीन बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं, they are willing कि उन्हें अगर एक्स्ट्रा कॉस्ट भी पे करनी पड़े तो they are okay with it, ठीक है। अब इसको समझते हैं, अब आप खुद ही समझिए कि यदि मैं किसी कन्वेंशनल बॉन्ड की बात करूं जो कि एक नॉर्मल कंपनी द्वारा वहां पर इशू किए जा रहे हैं, जो कि कूपन रेट ऑफर कर रहा है आठ परसेंट। अब ये ऐसी कंपनी जो कि काफी लंबे समय से इंडस्ट्री में है, अच्छे तरीके से काम कर रही है, इनकी जो इनपुट कॉस्ट हैं उन्हें इन्होंने स्ट्रीमलाइन कर लिया है, कम से कम करने की कोशिश कर ली है, और जब भी वो बॉन्ड्स के माध्यम से पैसा रेज कर रहे हैं तो एक अच्छी रिटर्न के हिसाब से आठ परसेंट यहां पर ऑफर कर रहे हैं। अब आप एक ऐसी कंपनी के बारे में सोचिए जो कि वहां पर ग्रीन बॉन्ड्स निकाल रहा है, जो कि सिर्फ और सिर्फ ग्रीन प्रोजेक्ट्स में अपना पैसा इन्वेस्ट करेगा। अब आपके खुद में एक दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि यार ये जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स में पैसा इन्वेस्ट करना है, ये जो ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं टू बी प्रिसाइज, क्या ये इजी है क्रिएट करना? नहीं, डेफिनेटली कैपिटल इंटेंसिव है। कारण क्या कि जितनी भी ग्रीन टेक्नोलॉजी है, सोलर का एग्जांपल ले लो कि सोलर पावर प्लांट लगाना कोई इजी बात तो नहीं है। एक मेगावाट प्लांट इंडिया में लगाने के लिए चार से पांच करोड़ की लागत लग जाती है, ठीक है। वहीं अगर आप कोई और ऐसा किसी और यूनिट मैट्रिक्स वहां पर देखें, किसी और प्लांट के, थर्मल पावर प्लांट के, तो शायद आपको कम देखने को मिले। तो डेफिनेटली यहां पर आपको एक्स्ट्रा पैसा लगाना पड़ रहा है, एक्स्ट्रा कैपिटल यहां पर इन्फ्यूज करना पड़ रहा है। कारण कि ग्रीन टेक्नोलॉजी अभी इतनी सस्ती नहीं है, बहुत आर एन डी अभी उसमें होना बाकी है, उसकी एक्सेसिबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी अभी भी क्वेश्चन में है, उसको और बेहतर बनाने की अभी कोशिश की जा रही है। But since in green projects का एनवायरंमेंट के ऊपर एक पॉजिटिव इंपैक्ट है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं है टू बी प्रिसाइज, किसी तरीके से हम एनवायरनमेंट को यहां पर सफर नहीं कर रहे हैं। तो यदि कोई व्यक्ति ऐसे ग्रीन बॉन्ड्स में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है जिसे पता है ये ग्रीन प्रोजेक्ट्स के लिए पैसा रेज किया जा रहा है, जो कि ऑलरेडी कैपिटल इंटेंसिव है, ऑलरेडी इन प्रोजेक्ट्स के लिए जो इनपुट कॉस्ट रहेगी वो ज्यादा रहेगी than any sort of conventional industry जो कि बहुत लंबे समय से काम कर रही है, इनपुट कॉस्ट जिसकी स्ट्रीमलाइन है, तो कहीं ना कहीं ये जो ग्रीन बॉन्ड है इसका जो कूपन रेट रहेगा वो उन कन्वेंशनल बॉन्ड से कम ही देखने को मिलेगा। बट अगर फिर भी investor is willing to invest in such kind of bonds, तो उसके क्या रीजन हो सकते हैं कि भाई इन्वेस्टर की प्रेफरेंसेस हैं, वो कंसर्न्ड है एनवायरनमेंट के लिए, वो चाहते हैं इस प्रकार के प्रोजेक्ट ज्यादा रन किए जाएं जिससे एनवायरनमेंट को कम से कम इंपैक्ट पड़े। हो सकता है गवर्नमेंट ने कुछ इंसेंटिव यहां पर रखा हो, ठीक है। तो ग्रीनियम क्या चीज हुई कि यहां कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को थोड़ा बहुत कूपन, एनुअल कूपन पेमेंट्स में थोड़ा बहुत नुकसान हो रहा है एक तरीके से, ठीक है। वो थोड़ा अगर कन्वेंशनल बॉन्ड में पैसा लगाते ज्यादा पैसा कमा सकते थे, बट उन्होंने ग्रीन बॉन्ड में लगाया तो कुछ ना कुछ वो छोड़ रहे हैं, वहां पर एक प्राइस डिफरेंस वहां पर गैप क्रिएट हो रहा है। तो वही चीज ग्रीनियम यहां पर टर्म रखी गई है कि ग्रीनियम और ग्रीन प्रीमियम दोनों को मिक्स करके यहां पर रखा गया है। It is used in the context of sustainable finance to refer to the price difference between green bonds and conventional bonds जो कि कंपनी द्वारा इशू किए जा रहे हैं। या फिर एक और यहां पर रीजन क्या हो सकता है कि मान लेते हैं क्योंकि ग्रीन बॉन्ड है जिसकी फेस वैल्यू दस हजार रुपए की है, ठीक है, हो सकता है वो ग्यारह हजार रुपए यहां पर इशू किया जा रहा हो, ठीक है, या फिर उसकी बेची जा रही हो। फेस वैल्यू दस हजार है, हो सकता है ग्यारह हजार पर वो आपका प्राइस सॉरी जो है वो इशू किया जा रहा हो। वही कन्वेंशनल बॉन्ड जो है वो सेम आपका दस हजार पे वहां पर बेचा जा रहा हो। आप उस तरीके से भी समझ सकते हैं इस चीज को कि जरूरी सिर्फ और सिर्फ कूपन रेट के कंटेक्स्ट में देखना है, आप ये भी देख सकते हैं कि भैया जिस प्राइस पे वो इशू किया जा रहा है उसमें भी डिफरेंस रहेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर ग्रीन प्रोजेक्ट्स फाइनेंस करना थोड़ा महंगा रहता है, अभी के कंटेक्स्ट में महंगा है, आने वाले समय में जैसे जैसे इसके ऊपर और रिसर्च होगी और इसके ऊपर यहां पर काम किया जाएगा तो ये प्रोजेक्ट्स भी इजी टू कैरी आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये ग्रीनियम टर्म थी जो कि रिसेंटली करंट अफेयर्स में भी देखने को मिल रही थी, तो वहीं से आपके लिए क्वेश्चन तैयार किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन यहां पर देखते हैं, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट्स यहां पर दी गई थी, कितनी स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं वो बताना है। रिसेंट जो फॉर्मेट यूपीएससी फॉलो कर रहा है उसके हिसाब का क्वेश्चन है। डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट पता होना चाहिए ये किस प्रकार के एग्रीमेंट है, क्या इनका सिग्निफिकेंस है। तीन स्टेटमेंट्स पहले से कह रहे हैं कि भैया एक ट्रीटी साइन की जाती है between two or more countries and is applicable in cases जहां पर टैक्स पेयर रिजाइड कर रहा है एक देश में और अपनी इनकम कहीं और से कमा रहा है। चलिए सेकंड कह रहे हैं कि सेक्शन 90 जो है हमारा इनकम टैक्स एक्ट का, उसमें आपका टैक्स रिलीफ दिया गया है under the double taxation avoidance agreement. Third में कह रहे हैं कि जो आपका डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट है can not be enforced unless it is notified under section 90 of the income tax act. तो तीन स्टेटमेंट्स यहां पर दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट है। तो भैया इस हिसाब से तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स हम देखें बिल्कुल करेक्ट हैं, जिसके लिए सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो रिसेंटली करंट अफेयर्स में क्यों था ये चीज कि सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर नेस्ले का केस था सरकारी आपकी अथॉरिटीज के साथ, कि उनका यह मानना था कि हमारा ऑलरेडी हमारे देश का जहां से हम बिलोंग करते हैं हमारा ऑलरेडी इंडिया के साथ एक डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट है, तो सरकार क्यों हमारे ऊपर इतना ज्यादा टैक्स यहां पर लगा रही है जब हम ऑलरेडी इस प्रकार के एग्रीमेंट के अंदर कवर किए जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि देखिए डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट का जिक्र होना section 90 of income tax act में अलग चीज है, बट यदि आपके देश के साथ ऐसा कोई एग्रीमेंट साइन हुआ है हमारे देश की सरकार का, तो उसको section 90 of income tax act में नोटिफाई भी करना है, बताना जरूरी है, उसे ऐड करना जरूरी है कि भैया इस देश की यदि किसी कंपनी की इन्वेस्टमेंट या इस देश की किसी कंपनी का कोई यहां पर बिजनेस चल रहा है तो उन्हें इस प्रकार की छूट प्रोवाइड की जा सके। नोटिफिकेशन आना बहुत जरूरी है जो कि नहीं आई है, ठीक है। तो इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं, आपको इस particular double taxation avoidance agreement की जो छूट है वो यहां पर नहीं मिलेगी, आपको पूरा टैक्स यहां पर पे करना पड़ेगा। अब कहीं ना कहीं इसकी वजह से बहुत सारी जो कंपनी जो कि इंडिया में अपना मैन्युफैक्चरिंग बेस शिफ्ट करना चाहते हैं, जिन्हें लगता था कि भैया डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट के चलते हमें थोड़ी बहुत टैक्सेशन में छूट मिलेगी, शायद अब उनके जो डिसीजंस हैं वो यहाँ पर क्वेश्चन में आ जाएं कि भैया इंडिया में जाना ठीक भी है या नहीं। और ये बहुत बार ऑब्जर्व भी किया गया है कि टैक्सेशन से, टैक्सेशन से रिलेटेड रूल्स में भारत सरकार थोड़ा बहुत यहां पर डालामडोल कर देती है, ठीक है, पहले कुछ और होता है, बाद में कुछ और निकलता है, कंपनीज को थोड़ा एक्स्ट्रा टैक्स पे करना पड़ता है। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का ये एग्जांपल यहाँ पर ले लीजिए, ठीक है। तो उस हिसाब से तीनों स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट हैं। बट ये है, होता क्या चीज है जिनको नहीं पता डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, कि बेसिकली एक ट्रीटी यहाँ पर साइन की जाती है दो देशों के बीच में, या दो से ज्यादा भी यहाँ पर हो सकते हैं, कि मान लेते हैं कि भाई यूएस और इंडिया के बीच में यहाँ पर की गई है, ठीक है। इंडिया का भाई था कोई सूरज, ठीक है, यूएस गए थे थोड़े समय चार से पांच महीने के लिए, वहां पे कुछ पैसा कमाया, ठीक है, फिर वापस यहाँ पर इंडिया वापस आ गए। तो वहां पर जब पैसा कमाया, मान लेते हैं कि भाई पच्चीस हजार डॉलर उन्होंने वहां पर जाके कमाए, वहां पर भी उन्होंने टैक्स पे किया, वापस आके जब इंडिया आए तो इंडिया में भी उन्हें यहाँ पर फुल टैक्स पे करना पड़ा, उनका तो नुकसान यहाँ पर बहुत हो गया। तो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट में क्या बात रखी जाती है कि थोड़ा बहुत टैक्स आप यूएस में पे कर दीजिए और जो बचा कुचा थोड़ा बहुत जो बनता है वो आप इंडिया में कर दीजिए, ताकि आपके ऊपर टैक्स बर्डन यहाँ पर कम हो जाए, आप दो जगह टैक्स पे ना करें। तो वही चीज आपकी कही गई है कि जो आपका टैक्स पेयर है वो रिजाइड कर रहा है किसी और देश में, ठीक है, और अपनी इनकम जो है वो किसी और देश से वहां पर अर्न कर रहा है। तो उस केस में आपके इस तरीके से दोनों जगह टैक्स ना लगाया जाए, तो इस तरीके के डीटीएए एग्रीमेंट्स देशों के बीच में साइन किए जाते हैं, जो कि सेक्शन 90 में मेंशन्ड है कि हाँ जी आपको टैक्स रिलीफ मिलेगा। बट सुप्रीम कोर्ट ने बोला सिर्फ मेंशन करना जरूरी नहीं है, अगर इस प्रकार का कोई एग्रीमेंट किसी देश के साथ साइन हुआ है तो उसे ऐड कीजिए अपने इनकम टैक्स एक्ट में ऑफ सेक्शन 90 की हाँ जी इस देश की अब एंटिटी, इस देश के इंडिविजुअल के साथ हम डीटीए के डीटीए में कवर किए जाते हैं और इनको इस प्रकार का टैक्स रिलीफ प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो नेस्ले का यहां पर केस था, ठीक है जी, जो कि सुप्रीम कोर्ट में था, जिसके वर्डिक्ट में ये बात यहां पर रखी गई, ठीक है। तो ये पूरी कहानी आपको यहां पर समझा दी गई है। तो इस प्रकार की बायलेटरल ट्रीटीज अब क्वेश्चन में आ जाएंगी between India and Netherlands, France, Switzerland, इन सभी के साथ, ठीक है जी। तो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है डेफिनेटली इसकी वजह से सरकार के लिए तो एडिशनल टैक्स रेवेन्यू यहाँ पर जनरेट हो गया, बट जब टैक्स ट्रीटी है इन सभी पार्टनर्स के साथ, उसमें जो हमारे रिलेशंस हैं वो यहाँ पर क्वेश्चन में आ जाएंगे। तो अब इससे कैसे बेहतर करना है, कैसे इससे बाहर आएंगे, कैसे यहाँ पर इसे प्ले करेंगे इंटरनेशनल लेवल पर, अब वो देखना जरूरी रहेगा। डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट क्या है वो हम डिस्कस कर चुके हैं, पूरी डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर अवेलेबल है। यदि आपको लगता है ये टॉपिक इजीली अभी भी आपको समझ में नहीं आया तो किसी फ्यू मिनट सीरीज में डेफिनेटली हम इस टॉपिक को डिटेल में भी डिस्कस कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, अब भैया एनसीआर रीजन के लिए एक और यहाँ पर इनिशिएटिव शुरू किया गया है, खासकर आपके इस तरीके के ट्रांजिट सिस्टम के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए। चार ऑप्शन दी गई हैं, इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहां पर बतानी थी इनमें से कौन सी है। तो पहले में कह रहे हैं national capital region transport corporation, उनको ये दारोमदार दिया गया है कि वो इस आरआरटीएस को इंप्लीमेंट करेंगे। सेकंड कह रहे हैं कि national capital regional transport corporation, ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर है। थर्ड में कह रहे हैं कि भैया आठ ऐसे कॉरिडोर्स आइडेंटिफाई किए गए हैं नेशनल कैपिटल रीजन में, एनसीआर रीजन में। और फोर्थ में कह रहे हैं कि आपकी डिफरेंट है मेट्रो से, as it caters to the passengers, जो कि लॉन्गर डिस्टेंस से ट्रेवल कर रहे हैं with fewer stops at higher speed. तो मेट्रो आपके बहुत छोटे छोटे स्टॉप्स पे वहां पर रुकती है, सभी को लेके चलती है, बट ये जो आरआरटीएस रहेगी आपके लंबे डिस्टेंस के लिए रहेगी, जैसे मेरठ से डायरेक्टली दिल्ली, गाजियाबाद से डायरेक्टली दिल्ली, तो उन चीजों के लिए अब आपका सिस्टम यहां पर लागू करने की बात की गई है। बट ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव है, ये जो पर्टिकुलर पूरी मुहिम यहां पर शुरू की गई है जिसके लिए एनसीआरटीसी को मैंडेट दिया गया है, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि उन्हें कैरी आउट करना है, वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंतर्गत नहीं है। ये स्टेटमेंट हमारी यहां पर गलत थी, ये हमारी ministry of housing and urban affairs के अंदर है, जो कि और साथ में एक जॉइंट वेंचर है of the of the company of government of India and states of Delhi, Haryana, Rajasthan and UP, ठीक है, जो आपकी एनसीआरटीसी है। तो आरआरटीएस एक new rail based semi high speed high frequency commuter transit system है। डिजाइन स्पीड 100 kmph की यहां पर रखी जा रही है, जो नमो भारत ट्रेन हैं वो यहां पर यूज की जाएंगी। अब इसमें क्या रहेगा, जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं टुवर्ड्स द कैपिटल रीजन, उनके लिए प्रेफरेंशियल यहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन यहां पर आपको दे दी गई है, डिजाइन स्पीड ये रहेगी, ऑपरेशनल स्पीड ये रहेगी एंड एवरेज स्पीड यहां पर ये रखी जा रही है। तो आठ कॉरिडोर्स ऐसे आइडेंटिफाई किए गए हैं जिसमें से फेज वन में तीन कॉरिडोर का काम शुरू कर दिया जाएगा। तो अब देखना यही रहेगा किस तरीके से प्रोजेक्ट कैरी आउट किया जाएगा और क्या इसकी सक्सेसफुलनेस यहां पर देखी जाती है। चलिए, एंजल टैक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, दो स्टेटमेंट्स आपसे पूछी गई थी, बताना था कौन कौन सी करेक्ट है। तो पहली स्टेटमेंट कह रहे हैं जो हमारा सीबीडीटी है, central board of direct taxes, उन्होंने एग्जेम्प्ट किया है investors from France from the levy of angel tax, कि उन्हें अब एंजल टैक्स की पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी for non resident investment in unlisted Indian startups. Second में कह रहे हैं जो आपके स्टार्टअप्स रिकॉग्नाइज किए गए हैं डीपीआईआईटी द्वारा, department for promotion of industry and internal trade, वो एग्जेम्प्टेड है इस एंजल टैक्स के एप्लीकेशन से। दो स्टेटमेंट से बताइए कौन कौन सी करेक्ट है। तो भैया देखो, जो एंजल टैक्स है ना, किस तरीके से काम करता है वो समझना जरूरी है। अच्छा, अब बहुत सारी ऐसे स्टार्टअप्स रहते हैं जो सीक करते हैं फंडिंग कि भैया हमें पैसा मिल जाए। चलिए सही बात है, जरूरी भी है, ग्रो करना चाहते हैं तो पैसा तो चाहिए। तो एंजल टैक्स कहां लगेगा? एंजल टैक्स कहां लगेगा कि जो उनकी मार्केट इवैल्यूएशन है, यदि उससे बहुत ज्यादा इवैल्यूएशन पे उन्हें पैसा यहां पर मिलता है, ठीक है, तो उस केस में क्या बोला गया कि भैया एक एडिशनल टैक्स यहां पर इंपोज किया जाएगा थर्टी परसेंट के अराउंड का, जिसे हम उनका नाम दिया एंजल टैक्स। कि ऐसे स्टार्टअप्स में, ऐसे स्टार्टअप्स में जो कि अनलिस्टेड है और उन्हें इन्वेस्टमेंट मिल रही है, एंजल इन्वेस्टमेंट यहां पर एक तरीके से मिल रही है, ठीक है, बट जो इन्वेस्टमेंट यहां पर मिली है पर शेयर की जब वैल्यू निकल रही है वो मार्केट में जो की क्या वैल्यू है उससे बहुत ज्यादा अगर ओवर वैल्यूएशन पे यहां पर इन्वेस्टमेंट आई है तब उस दौरान आपका एंजल टैक्स इंपोज किया जाएगा। तो पहले क्या था कि यदि कोई भी ऐसा रेजिडेंट इन्वेस्टर है जो कि ऐसी इन्वेस्टमेंट यहां पर कर रहा है, ऐसी कंपनीज में अनलिस्टेड स्टार्टअप्स में जहां पर इवैल्यूएशन से बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की जा रही है, तो उस केस में इस प्रकार का एंजल टैक्स इंपोज किया जाएगा। फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री ने थोड़ा बहुत यहां पर नए रूल्स निकाले और कहा कि नहीं, अगर कोई बाहर का व्यक्ति भी ऐसे अनलिस्टेड स्टार्टअप्स में अगर इन्वेस्टमेंट कर रहा है तब भी एंजल टैक्स यहां पर इंप्लीमेंट किया जाएगा।
अब यहां पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं कि भैया अगर फ्रांस का इन्वेस्टर रहेगा तो क्या उसको एग्जेम्पशन है? जी हां बिल्कुल है। रिसेंटली ये फाइनेंस मिनिस्टर ने बात रखी थी कि कुछ कुछ देशों के आपके ऐसे इन्वेस्टर्स हैं, यदि वो इस प्रकार की इन्वेस्टमेंट हमारी कर रहे हैं अनलिस्टेड इंडियन स्टार्टअप्स में जो कि एंजल टैक्स अट्रैक्ट कर सकती हैं, तब भी उनके ऊपर नहीं लगाया जाएगा। अपार्ट फ्रॉम that कहा गया जितने भी स्टार्टअप्स आपके रिकॉग्नाइज किए गए हैं डीपीआईआईटी द्वारा, वो भी एग्जेम्प्टेड हैं कि उनके ऊपर भी एंजल टैक्स इंपोज नहीं किया जाएगा। तो दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पर करेक्ट थी, सी ऑप्शन हमारी करेक्ट ऑप्शन थी। ठीक है, तो बहुत सारे स्टार्टअप्स ने यहाँ पर इशू रेज किया कि भैया उनको इनकम टैक्स एक्ट के आधार पर बहुत सारे नोटिस यहाँ पर आ रहे हैं एंजल टैक्स पे करने के लिए। इसीलिए सीबीडीटी ने यहाँ पर अपने ऑफिसर्स को डायरेक्ट किया कि भाई कोई जरूरत नहीं एंजल टैक्स प्रोविजन अपने इंप्लीमेंट करने के लिए उन स्टार्टअप्स के लिए जिनको ऑलरेडी रिकॉग्निशन मिल चुकी है डिपार्टमेंट की ओर से। एंजल टैक्स क्या है वो मैंने आपको बता दिया कि which is the income tax at the rate of 30.6%। इसको लिवाई किया जाता है जब भी कोई अनलिस्टेड कंपनी इशू करती है अपने shares to an investor at a price higher than the fair market value. Fair market value से अगर बहुत ज्यादा प्राइस आपका हायर देखने को मिलता है तो जो भी गैप यहां पर रहेगा कि फेयर मार्केट वैल्यू के हिसाब से कितनी इन्वेस्टमेंट यहां पर होनी चाहिए थी और कितनी इन्वेस्टमेंट यहां पर हुई है, उनके बीच का जो गैप रहेगा, ठीक है, जितना अमाउंट एक्स्ट्रा यहां पर आया है कंपनी के पास उतना उस अमाउंट के ऊपर यह टैक्स यहां पर लगाया जाएगा। तो पहले रेजिडेंट इन्वेस्टर के ऊपर ही ये इंपोजिशन की जाती थी, हाउएवर फाइनेंस एक्ट 2023 के हिसाब से नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टर्स के ऊपर भी अब आपका एंजल टैक्स इंपोज किया जाता है, बट जो रिकॉग्नाइज स्टार्टअप्स है उनसे बाहर रखा गया है। फिर मई 2023 में फाइनेंस मिनिस्टर ने यहां पर एग्जेम्प्ट किया इन्वेस्टर्स को from the 21 countries including US, UK and France कि उनके ऊपर इस प्रकार का एंजल टैक्स नहीं लगाया जाएगा। बट इसमें खास बात क्या है कि सिंगापुर, नीदरलैंड्स, मॉरिशस, जहां से हमारे देश को काफी ज्यादा इस प्रकार का एफडीआई आता है, इस प्रकार की इन्वेस्टमेंट आती है, वो अभी भी इस प्रकार के इन्वेस्टमेंट के एग्रीमेंट से अभी भी बाहर है, उन्हें एक्सक्लूड किया गया है। ठीक है, कि अभी भी वो इस लिस्ट का हिस्सा नहीं बने हैं। तो अब यही देखना रहेगा कि अब आने वाले समय में इन देशों से इन्वेस्टमेंट के ऊपर क्या असर पड़ता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट था ये चीज भी डिस्कस करना, करंट अफेयर बेस्ड ही था। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन स्टैटिक क्वेश्चन है, थोड़ा सा एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, मनी से रिलेटेड। चार ऑप्शन यहां पर दी गई थी, कहा गया था for anything to be recognised as money it need to have how many of the above characteristics, कितनी कैरेक्टरिस्टिक्स यहां पर होनी चाहिए। ठीक है, अगेन यूपीएससी बेस्ड जो आपका फॉर्मेट था उसमें थोड़ा सा चेंज किया गया। प्रीवियस ईयर भी आपका ऐसा क्वेश्चन आपके यूपीएससी के किसी एग्जाम में पूछा गया, आई थिंक सीएपीएफ में पूछा गया था। ठीक है, तो चार ऑप्शंस में पहली क्या करी कि it acts as an intermediate in the exchange process, second में कह रहे हैं स्टैंडर्ड यूनिट होना चाहिए फॉर कोटिंग प्राइसेस, थर्ड में कह रहे हैं इजीली डिविजिबल होना चाहिए, एंड फोर्थ में कह रहे हैं have higher value in alternative uses. तो भैया मनी का कॉन्सेप्ट कैसे आया, मनी क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था कि पहले आपका बार्टर सिस्टम फॉलो किया जाता था, अब बार्टर सिस्टम में क्या था कि भाई कोई वेजिटेबल सेलर है, कोई शू मेकर है और कोई यहां पर आपकी फूड आइटम्स बेचता है, ठीक है। अब वेजिटेबल सेलर को अगर शू यहां पर खरीदना है तो वो क्या बोलेगा कि भाई मेरे से कुछ सब्जियां ले ले, मुझे जूता बेच दे। इस तरीके से बार्टर सिस्टम वहां पर चलता था। बट अगर जूते वाले भाई को जरूरत ही नहीं है वेजिटेबल्स की, उसे बाकी कैसी पल्सेस की यहां पर जरूरत है, जो ग्रेन्स वहां पर बेच रहा है वो उसके पास यहां पर जाएगा कि भाई मुझसे शू ले ले, तू मुझे दे दे। तो इस प्रकार से बार्टर सिस्टम यहां पर चलता था। फिर वहां पर बात आई कि यार ऐसा कोई हमारे पास टूल होना चाहिए जिसे हम यूज कर सकें as a medium of exchange, कि जहां पर सब्जी वाले को यदि शू की जरूरत है तो वो उस चीज से पेमेंट करे और वहां पर शू ले ले। अब शू वाले को अगर पल्सेस की जरूरत है तो भैया वो उस चीज की पेमेंट यहां पर करे और पल्सेस यहां पर ले ले। पल्सेस वाले भाई को सब्जियों की जरूरत है तो भैया उस तरीके से यहां पर करे, ठीक है। तो मनी का कॉन्सेप्ट वहां से सामने आया कि एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज की जरूरत है, ठीक है। It should act as an intermediate in the exchange process. तो डेफिनेटली उस हिसाब से तो पहला ऑप्शन करेक्ट है। स्टैंडर्ड यूनिट होना चाहिए फॉर कोटिंग प्राइसेस, तो डेफिनेटली उस हिसाब से आपका मनी का स्टैंडर्ड यूनिट यहां पर यूज होता है, जैसे रुपी, एक रुपया, दो रुपया, तीन रुपया, ठीक है, स्टैंडर्ड यूनिट यहां पर यूज हो रहा है। इजीली डिविजिबल होना चाहिए ताकि उसे डिवाइड करना हो तो इजीली वहां पर किया जा सके, बट हायर वैल्यू नहीं होनी चाहिए ऑल्टरनेटिव यूजेस में, सभी यूजेस में उसकी फिर सेम ही वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि जस्टिफाई करती हैं to be recognised as money, इसीलिए यहां पर ऑप्शन सी ऑप्शन है, ठीक है। तो यही चीज यहां पर रखी गई है। First and the foremost role of money is that it acts as a medium of exchange, ठीक है जी। कन्वीनियंट यूनिट ऑफ अकाउंट यहां पर होना चाहिए, ठीक है जी, कि हम कहें कि when we sell the value of the certain wrist watch is 500, उसका मतलब क्या है कि हम यहां पर उसके लिए 500 यूनिट्स ऑफ मनी यहां पर एक्सचेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बेसिक से पॉइंट्स यहां पर आपको दिए गए हैं। इजीली पोर्टेबल, डिविजिबल, ये सभी चीजें होनी चाहिए ताकि इजीली कन्वीनियंट आपकी ट्रांजैक्शंस यहां पर हो सके, ठीक है। तो ये बेसिक सी कहानी यहाँ पर ध्यान रखनी। तो एनसीईआरटी में ही आपका पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पर डिस्कस हो चुका है, अगर नहीं पढ़ा है तो डेफिनेटली पढ़िए। तो इस प्रकार से ये पांच क्वेश्चन थे जो कि MOCK TEST में पूछे गए। यदि आपने MOCK TEST अटेम्प्ट नहीं किया है, किया भी है, तब भी आपका इन पांच क्वेश्चंस में क्या स्कोर रहा है आउट ऑफ फाइव, जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। एंड डेफिनेटली इस इनिशिएटिव को फॉलो किए, जो आपका डेली पे इस क्विज को अटेम्प्ट करना है बारह बजे जाके एनरोल कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका एनरोलमेंट है, ताकि उस तरीके से अपना जो आपका प्रैक्टिस वाला प्रोसेस है उसको और आप बेहतर बना सकें। चलिए, so that will be all, all the very best, have a good preparation.